गाइस MG Astor के प्राइसिंग और फीचर्स आ चुकी है और गाइस आज के वीडियो में हम बेस मॉडल के प्राइसिंग और फीचर्स को कवर करेंगे। और गाइस प्राइस और फीचर्स सुन के आप शॉक हो जाओगे क्योंकि यहाँ पे बेस्ट इन क्लास बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। आपको बता दूं MG Astor एक मिड साइज की SUV होगी और ये क्रेटा, सेल्टॉस, कुशाक ये सभी कार्स को कॉम्पीट करेगी। आस्टर में ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि फर्स्ट इन क्लास है। आस्टर में आपको अडास देखने को मिलता है, इसमें AI based एक रोबोट भी है, आपने देखा होगा, ये देख सकते हो आप स्क्रीन पे, जो कि आपके सारे कमांड को रिप्लाई करेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है कि इसमें फीचर्स हमें बहुत कुछ मिलते हैं। और ऑब्वियस सी बात है ये ऑटोनोमस या AI system ये आपको टॉप मॉडल्स में देखने को मिलेगा। लेकिन गाइज आज के वीडियो में मैं एस्टर के बेस मॉडल्स के फीचर आपको बताऊंगा और बेस मॉडल के फीचर ही सुन के आप शॉक हो जाओगे क्योंकि गाइज बेस मॉडल के फीचर्स भी यहाँ पे बेस्ट इन क्लास रहने वाले हैं। मतलब आस्टर के ये फीचर सुनने के बाद आपको लगेगा ऐसी कोई कार्स नहीं है इस सेगमेंट में जो कि बेस मॉडल में इतने सारे फीचर्स दे। तो वीडियो एंड तक देखना, सब भूल जाओगे इसके फीचर सुन के। तो स्टार्ट करते हैं। पहले तो एक्सटीरियर आप देख लो बेस मॉडल आस्टर का। तो बेस मॉडल स्टाइल वेरिएंट है। पहले आप इसका एक्सटीरियर देख लो। तो एक्सटीरियर में आपको LED projector headlight मिलती है, फ्रंट में LED DRLs हैं, साइड में इंडिकेटर आपको ORVMs में देखने को मिलते हैं, 16 इंच के स्टील व्हील है विथ कैप और शार्क फिन एंटीना देखने को मिलता है। पीछे आपको वाइपर, डिफॉगर, वॉशर देखने को मिलता है। तो एक्सटीरियर भी काफ़ी सही है, मतलब बेस मॉडल जैसा लग नहीं रहा। विंडो में आपको क्रोम लाइन देखने को मिलती है, तो काफ़ी सही सा एक्सटीरियर भी लग रहा है। अब इंटीरियर की अगर बात करें तो इंटीरियर में आपको क्लस्टर में 3.5 इंच का TFT display देखने को मिलता है और इसके अंदर के जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको क्रोम में दिए गए हैं। स्टीयरिंग व्हील लेदर रैप्ड है और भाई मुझे लग रहा है कि पहली बेस मॉडल वाली गाड़ी होगी जिसमें स्टीयरिंग व्हील लेदर रैप्ड है। कीलेस एंट्री है, फोल्डेबल की के साथ, चारों पावर विंडो है, इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल ORVM है, मतलब इलेक्ट्रिकली आप इनको एडजस्ट कर पाओगे, फोल्ड नहीं कर पाओगे। 60-40 स्प्लिट सीट है, फ्रंट में सेंटर आर्मरेस्ट है स्टोरेज के साथ, इसी के साथ पीछे भी आर्मरेस्ट है और पीछे वाली सीट के जो हेडरेस्ट हैं वो भी आपको एडजस्टेबल मिलेंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसी के साथ इसमें आपको ऑटोमेटिक AC है, रियर AC vent है और एयर प्यूरीफायर देखने को मिलता है। इंफोटेनमेंट में आपको 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट देखने को मिलता है जिसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले के साथ स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स दिए गए हैं। साथ ही साथ में फोन के लिए भी स्टीयरिंग में कंट्रोल्स हैं, 4 स्पीकर के साथ आता है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो फीचर्स, मुझे लगता है कि बेस मॉडल में ऑलमोस्ट सब कुछ तो आपको मिल रहा है, बस वही कनेक्टेड वाले फीचर्स या AI, ADAS ये सब आपको नहीं मिलेगा। बाकी जो हमें चाहिए होता है डेली अपनी ड्राइव में, जैसे दूसरी गाड़ी ऑफर करती है, वो तो आस्टर ने बेस मॉडल में ही ऑफर कर दिया। बस बाहर में एक कमी ये है कि एलॉय व्हील्स नहीं है जो कि आप बाहर से लगवा सकते हो। तो ये हो गया। अब सेफ्टी फीचर्स भी एक बार देख लें, इसमें सेफ्टी में क्या मिलता है। तो सेफ्टी में आपको स्टैंडर्ड इसमें डुअल एयरबैग, ESC, Hill hold assist, ESS, rear disc brake, चारों डिस्क ब्रेक और इसी के साथ rear parking sensor, speed sensing door lock और impact sensing door unlock, ISOFIX security alarm और इंजन इमोबिलाइजर, पीछे वाइपर डिफॉगर वॉशर ये तो मिलता है। तो देख सकते हो फीचर्स भी ऑलमोस्ट बेस मॉडल में अच्छे खासे दिए गए हैं। वैसे गाइज आपको बता दूं एक फैक्ट कि MG Astor जो कि GS electric उस पर बेस्ड है, इसने 5 स्टार स्कोर किए हैं ग्लोबली। इंडियन वर्जन का क्रैश नहीं है, बट हाँ ये अपन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भाई आस्टर भी 5 स्टार स्कोर करेगी, मतलब MG Astor safe भी रहने वाली है। अब फीचर्स तो मुझे बहुत ही कमाल के लग रहे हैं बेस मॉडल का। अब बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में। तो गाइज आस्टर का जो बेस मॉडल है वो है स्टाइल वेरिएंट, इसमें केवल मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिलता है पेट्रोल में। इसकी एक्स शोरूम प्राइस है 9.78 लाख। देखो यहाँ पे फीचर्स भी इतने ज़्यादा मिल गए, बेस्ट इन क्लास फीचर्स भी मिल गए और प्राइसिंग भी गाइज यहाँ पे देख सकते हो बेस्ट इन क्लास है। इंट्रोडक्टरी प्राइस काफ़ी कम है। जैसे आप क्रेटा के अगर बेस मॉडल की प्राइस देखो तो वो स्टार्ट होती है आज के टाइम पे 10.16 लाख की और सेल्टॉस स्टार्ट होती है 9.95 लाख से। तो ये दोनों जिसका मेजर कंपटीशन में है उनसे MG Astor base model की प्राइस कम है। अभी आप बताओ आस्टर को आप पिक करोगे कि नहीं करोगे। इनफैक्ट आस्टर का जो टॉप एंड वेरिएंट है ना, शार्प वेरिएंट, उसकी भी प्राइसिंग काफ़ी अफोर्डेबल रखी गई है। वो बताओ आपको बेस मॉडल आस्टर के फीचर्स कैसे लगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, सी you soon.